डियर स्टूडेंट्स, एक्सरसाइज 1F है मेरे पास और ये class 9 का RS Aggarwal का मैथ है। इसका क्वेश्चन नंबर 9 तक हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 10 है यहाँ पे, और क्वेश्चन नंबर 10 में सिंप्लीफाई करने के लिए कहा गया है। तो यहाँ पे जो नंबर दिया हुआ है इसको सिंप्लीफाई करना है और ये क्वेश्चन जो है 2015 में पूछा गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी केयरफुल होकर हमें बनाना है। तो आइए सॉल्व करके दिखाते हैं आपको। तो ये है क्वेश्चन नंबर 10 और इसको सॉल्व करते हैं, एक एक करके रैशनलाइज करते हैं। तो यहाँ पे हो गया √13 माइनस √11, इसके नीचे √13 प्लस √11। इसको रैशनलाइज करने के लिए हम इस नंबर का यूज़ करेंगे, सिर्फ साइन चेंज करेंगे। √13 प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस √11 हो गया और नीचे में सेम रहेगा √13 माइनस √11, ठीक है। अब जो है इसको मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा, ये दोनों जो है सेम हमें दिखाई दे रहा है, सेम मिल रहा है। तो इसका फॉर्मूला हमें यहाँ पे यूज़ करना है, a minus B का होल स्क्वायर इक्वल टू होता है a square plus b square minus 2ab। बस इस फॉर्मूले पे हमें इसको सेट कर देना है। तो a जो है 13 हो गया √13 और b हो गया √11। तो यहाँ पे हो जाएगा √13 का स्क्वायर प्लस √11 का स्क्वायर माइनस 2ab, a जो है वो √13 है तो मल्टीप्लाई कर देते हैं इसमें √13 और b तो √11, ये भी मल्टीप्लाई हो गया। नीचे में आ गया, नीचे में a plus b a minus b equal to होता है a square minus b square. इस तरह से होता है a plus b a minus b equal to a square minus b square. तो उसी तरह से यहाँ पे √13 का स्क्वायर हो जाएगा a square minus b square, तो √11 का स्क्वायर ये हो गया। इसका जो है हमें वैल्यू मिल जाएगा 13, √13 into √13 equal to 13 हो गया, ठीक है। 13 प्लस √11 √11 into √11 equal to हो जाएगा 11, यहाँ पे माइनस हो गया। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे 13 और 11 का, तो आ जाएगा 143, तो 2 रह जाएगा 2 √143 ये हो गया। और इसके नीचे में आ गया 13 माइनस 11 और इसके आगे आ जाएगा ए प्लस ए प्लस, तो हो गया यहाँ पे हो गया 11 11 22 हो गया और 24 हो गया, 24 माइनस 2 √143 बाय 2 हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको और छोटा करने के लिए हम 2 कॉमन ले सकते हैं और ब्रैकेट के अंदर हो जाएगा 12, माइनस 2 निकल गया तो रूट 143 बच गया, ब्रैकेट बंद कर देते हैं इसको, और नीचे में हो गया 2, तो 2 2 कैंसिल हो गया, तो बच क्या गया ओनली इतना। यहाँ पे 12 माइनस रूट 143 एक वैल्यू हमें मिल गया है। दूसरा वैल्यू लेते हैं इसमें, तो यहाँ पे दिया हुआ है रूट 13 प्लस रूट 11, नीचे में दिया हुआ है रूट 13 माइनस रूट 11। इसको रेशनलाइज करेंगे, रूट 13 प्लस रूट 11, नीचे में भी सेम होगा 13 प्लस रूट 11 इक्वल टू करेंगे। तो यहाँ फार्मूला कौन सा यूज़ हो रहा है, यहाँ फार्मूला हो रहा है, यूज हो रहा है a plus B का होल स्क्वायर इक्वल टू होता है a square plus b square plus 2ab, ये हो गया। तो इस फार्मूले पे हम इसको सेट करेंगे, रूट 13 का स्क्वायर प्लस बी, बी मतलब हो गया रूट 11 का स्क्वायर प्लस 2a into कर देते हैं, ए में रूट 13 हो गया और बी में रूट 11 हो गया। उसके बाद नीचे में है 13 रूट 13 का स्क्वायर माइनस रूट 11 का स्क्वायर। अब आगे जो है ये 13 है, 13 तो 13 13 हो जाएगा, रूट 13 इंटू रूट 13 13 हो गया, प्लस 11 हो जाएगा। उसके बाद प्लस दिया हुआ है तो प्लस ही होगा, और इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई किए थे तो 143 आया था, तो वही आएगा यहाँ पर भी प्लस 2 रूट 143, नीचे में आ गया 13 माइनस 11 और यहाँ पे इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये दोनों ऐड हो गया 24, तो यहाँ भी 24 हो जाएगा और प्लस 2 143 और नीचे में हो गया 2, तो यहाँ 2 कर देते हैं और इसको छोटा करने के लिए कॉमन ले लेते हैं। यहाँ पे हो गया 12 प्लस 2 निकल गया रूट 143, नीचे में 2 हो गया तो ये 2 2 कैंसिल हो गया, तो फाइनली इसका आ गया 12 प्लस रूट 143, दो वैल्यू हमें मिल गया। अब हम इसको कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट कर लेते हैं, कैलकुलेट the values. तो यहाँ पे ये फर्स्ट वैल्यू है 12 माइनस रूट 143, इसको हम रखते हैं ब्रैकेट में और बीच में प्लस है, क्वेश्चन में प्लस दिया हुआ बीच में तो हम प्लस दे दिए, और फिर इसको भी ब्रैकेट में रखते हैं 12 प्लस 143 को ब्रैकेट के अंदर। अब जब ब्रैकेट ओपन होगा तो क्या हो जाएगा, तो 12 माइनस रूट 143, ये प्लस है तो कोई भी साइन चेंज नहीं होगा, जो जैसा वैसे रहेगा, प्लस 12 प्लस 143, ये हो गया। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो है माइनस है और यहाँ प्लस है, तो ये दोनों कैंसिल कर देते हैं, और ये प्लस है और ये भी प्लस है, दोनों प्लस है, तो 12 12 24 हो गया, 24, और यही इसका आंसर हो गया, कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम लोग।